मित्रों, क्या आप ये सोच सकते हैं कि कोई बुनकर जो कि कंप्यूटर के इस विकास के क्रम में, जो कंप्यूटर का अभी हम उन्नत रूप देखते हैं, इसके बहुत साल पहले, आज के बहुत साल पहले इसके विकास में कहीं ना कहीं छोटा मोटा योगदान कोई बुनकर भी किया होगा? जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि उस टाइम पर एक फ्रांसीसी बुनकर थे जिन्होंने एक मशीन बनाया, उसका नाम था पंच कार्ड। क्या था नाम उसका? पंच कार्ड। यही वो पंच कार्ड है जो आपके सामने फिगर दिखाई दे रहा है। वो जानते हैं इसको क्यों बनाए थे? इस इससे बुनाई का काम करने के लिए बनाए थे। इससे अपने आप जो है डिजाइन बनती जाती थी, मतलब वो अपने आप धागे फंसाने वाला काम है करता है। आजकल आप लोग देखे होंगे जहां पर साड़ी वगैरह बुनी जाती है वहां पर ये चीज, इस मशीन का एक थोड़ा बदला हुआ रूप आप देखोगे, उसमें लगी होती है, उसमें धागे फंसाने का वो क्रमवार तरीके से उठता है बैठता है, ये आपको दिखाई देगा। वही है पंच कार्ड। उस पर जो डिजाइन दिया जाता था उसको इन्फॉर्मेशन कैसे देते, उसमें छोटे छोटे एक, एक कार्ड लगी होती थी, एक कार्ड होती थी, उसी कार्ड में छोटे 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 पंच कर करके मतलब छेदा होता था, छिद्र होता था, उसी के अनुसार क्या होता था, वो अपने आप से धागे को उठाता था और डिजाइन बनाता कर, बनाया करता था। तो ध्यान रखिएगा, क्या आप जानना चाहते हैं कि वह बुनकर कौन था? जी हाँ, ध्यान दीजिएगा, वो फ्रांस के बुनकर थे, जोसेफ जेकार्ड। क्या थे, कौन थे वो? Joseph Jacquard. 1805 में इन्होंने एक मशीन बनाया जिसका नाम है पंच कार्ड। यह किसके काम में आता है? कपड़े बुनने के काम में आता है। और यह कपड़े में क्या करता है, अपने आप डिजाइन कर देता है, अपने आप उसके धागे को उठाता है, लगाता है। तो बहुत बेहतरीन मशीन। सोचो, एक बुनकर जोसेफ जेकार्ड जी ने पंच कार्ड बनाया और इस पे बाद में चल कर करके आईबीएम कंपनी जो थी वो ए, कैसे आईबीएम बना, आईबीएम के फैक्ट्री में पहले पंच कार्ड ही बनते थे। पंच कार्ड का जो कार्ड होता था ना, वो कार्ड बनता था जिसमें छोटे छोटे छिद्र होते थे। और फिर बदलते बदलते आज इतनी बड़ी इतनी बड़ी आईबीएम बन गया। आईबीएम के बारे में आप लोग जानते हैं। जब अगर अगर आप लोग आईबीएम के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट कर करके हमको जरूर बताइएगा। मैं आगे आईबीएम के बारे में केवल आपको बताऊंगा कि आईबीएम क्या है, कंप्यूटर के क्षेत्र में वह जो हार्डवेयर वगैरह सब कुछ सेट कैसे किया, बाद में उसे माइक्रोसॉफ्ट ने जो अपना सॉफ्टवेयर डाला वो उसको बना करके फिर हम लोग कंप्यूटर तक कैसे आए, हम लोग उसके रास्ते में पढ़ने वाले बहुत सारे जितने भी उसके विकास में छोटे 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 स्टेप्स में जो महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। तो यह जानकारी, रोचक जानकारी, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पंच कार्ड किससे संबंधित है, बताइएगा जोसेफ जेकार्ड से संबंधित है। फ्रांसीसी के यह बुनकर थे, फ्रांस के एक बुनकर थे जिन्होंने यह मशीन बनाई थी, इससे ऑटोमेटिक डिजाइन बनती जाती थी। तो अभी के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वाले क्लास में किसी और मूल कोई टॉपिक के साथ में।